एक बार जो इसे खाएगा वो इसके स्वाद को कभी भुला नहीं पाएगा, क्योंकि ये है ऐसा मीठा जिसे हम दिल्ली की स्टाइल में बनाकर तैयार करेंगे। इसका ये पीला पीला रंग देखकर आप इसे सिर्फ कस्टर्ड मत समझ लेना, नहीं तो बिना खाए आप इसे बहुत पछताएंगे। मैंने इसमें चुटकी भर हल्दी का पाउडर डाला है, फिर भी ये इतना लजीज बना है कि जब आप बनाएंगे तो खाने वाले आपकी तारीफ़ों में चार चांद लगा देंगे और जिस भी बर्तन में खाएंगे उसे चाट चाट कर ही साफ कर देंगे। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले ब्रेड, जो कि आप किसी भी टाइप के ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड से भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सैंडविच वाली ये वाइट ब्रेड का इस्तेमाल किया है। अब इसको हम क्या करेंगे कि थोड़ा छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो मैं कैंची से इसको इस तरह से कट कर रही हूँ। आप चाहें तो फुल पीस में भी इसको कट कर सकते हैं और चाहें तो इसके ये जो किनारे हैं इनको भी कट करके निकाल सकते हैं। लेकिन ये मुझे बहुत ज़्यादा Tasty लगती हैं जब ये खाते टाइम मुँह में आती हैं। तो मैं यहाँ पर इन किनारों के साथ ही ब्रेड को इस तरह से कट कर रही हूँ। अब इसे हम बनाएंगे देसी घी में। आप चाहें तो वनस्पति घी भी ले सकते हैं, लेकिन तेल नहीं लेना है, या फिर तेल और घी को मिलाकर आप ले सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा टेस्ट है वो आपको देसी घी का इस्तेमाल करने पर ही मिलेगा। मीडियम आंच पर हमें घी को गर्म करके इसमें ब्रेड डालना है, लेकिन यहाँ पर मैंने थोड़ी सी गलती कर दी और घी के ज़्यादा गर्म होने से पहले ही इसमें ब्रेड के पीसेस डाल दिए हैं। अब इसका एक आप नुकसान ये देखेंगे कि ब्रेड फिर धीरे-धीरे फ्राई होगी, जिसकी वजह से इसको घी को पीने का ज़्यादा टाइम मिलेगा और घी इसमें ज़्यादा चला जाएगा। तो आप इस तरह की गलती मत करना, जब ये घी अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद ही इसमें ब्रेड ऐड करना। तो यहाँ पर हमें इस तरह का अच्छा सा कलर आ जाने तक इसको फ्राई करना है और अब इनको हमें निकाल कर प्लेट पर रख लेना है। अब इस टाइम आप देखिए घी अच्छे से गर्म है, तो जैसे ही मैंने ये ब्रेड इसमें डाली है ये अच्छे से फ्राई होने लगी है और तुरंत ही आप देखेंगे कि इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो इससे इसको कम टाइम मिलेगा और हमारी जो ब्रेड है वो घी को कम पिएगी। तो ये वाली जो टिप है आपके बहुत काम आएगी। कभी भी आपको लगे कि ब्रेड घी को ज़्यादा पी जाएगी या ज़्यादा घी खाने में आएगा, तो बस आप घी को अच्छे से गर्म करें और ब्रेड को फ्राई करें।
वैसे आपके जानने वालों ने आपकी शिकायत की है मुझसे कि मेरी वीडियोस आप उनके साथ शेयर ही नहीं करते। पता है आपकी वजह से वो कितना परेशान है, क्योंकि मेरी एकदम आसान Tasty नई नई रेसिपीज़ वो देख ही नहीं पाते हैं। ये बात जान लीजिए कि अपने ग्रुप में अच्छी वीडियोस को शेयर ना करना न्याय नहीं अन्याय होता है। तो कम से कम तीन लोगों के साथ तो मेरी रेसिपीज़ ज़रूर शेयर करें।
अब आगे हमें इसके लिए शाही मलाई बनाकर तैयार करनी है, जिसके लिए हमें दूध को घंटों तक पकाने की ज़रूरत नहीं है। 10 मिनट में ही ये शाही मलाई बन करके तैयार हो जाएगी। तो पहले हमें कढ़ाई को पानी से गीला करना है या फिर पानी ही थोड़ा सा डाल देना है और फिर इसमें 1 लीटर दूध डालना है। अब ये दूध गर्म हो उससे पहले ही इसमें से थोड़ा दूध हम निकाल कर अलग साइड में रख लेंगे और कढ़ाई में दूध को गर्म होने देंगे। साथ ही साथ थोड़ा सा केसर डाल देंगे, जिससे इसमें कलर भी आएगा, टेस्ट भी आएगा और शाहीपन भी आएगा।
अब जो दूध हमने अलग निकाल कर रखा है उसमें हमें तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर मिक्स करना है और फिर इस उबलते हुए दूध में डाल देना है। इसको डालते ही हमें तुरंत चम्मच से इसे मिक्स करना है। कॉर्नफ्लावर डालते ही जो दूध है अच्छे से गाढ़ा होने लगेगा, तो इसको हमें बस दो तीन मिनट तक अच्छे से पका लेना है और फिर इसके बाद इसमें बाकी की और चीज़ें ऐड करना है। तो आप देखिए यहाँ पर कॉर्नफ्लावर की वजह से ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है, लेकिन केसर का कलर मुझे इसमें काफ़ी कम दिख रहा है। तो कलर के लिए मैं इसमें कोई फूड कलर ना डालकर हल्दी का पाउडर डाल दूँगी। तो ये दो चुटकी जितना हल्दी पाउडर मैंने इसमें डाल दिया है। वैसे अगर आप चाहें तो इसको वाइट भी रख सकते हैं, लेकिन इसका पीला कलर लाने के लिए कस्टर्ड पाउडर मत इस्तेमाल कर लेना, नहीं तो इस शाही रेसिपी का टेस्ट पूरा ही बदल जाएगा। और अब आप देखिए इसका कलर लग रहा है ना एकदम ही परफेक्ट। अब बस इसमें हम चीनी डालेंगे। तो मैंने ये आधा कप चीनी ली है, इसमें से थोड़ी बचा ली है और अभी इसमें ज़्यादा चीनी डालकर इसको ज़्यादा मीठा नहीं करना है। साथ ही साथ थोड़े से क्रश किए हुए ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, जो कि है काजू, बादाम और पिस्ता। और फ्लेवर के लिए अब आप देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा रोज़ एसेंस ऐड किया है। वैसे इस तरह की जो शाही रेसिपीज़ होती हैं इसमें मीठा इत्र डाला जाता है या फिर केवड़ा का फ्लेवर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मेरे को ना तो मीठा इत्र मिला और ना ही अभी मेरे पास केवड़ा का फ्लेवर है, तो मैंने इसमें रोज़ एसेंस डाल दिया है और साथ ही साथ थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिया है। अब दूध के उबलने के बाद इसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगे हैं और हमारी ये शाही मलाई बनकर के तैयार है, जो कि अभी कुछ इस तरह की थिक है। जब ठंडी होगी तो और भी ज़्यादा थिक हो जाएगी, तो हमें इसे इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। पहले हम इसे थोड़ा ठंडा करेंगे और फिर उसके बाद इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश क्रीम, जो कि मेरे पास बची हुई थी इसलिए मैंने इसमें ऐड की है। अगर आपके पास ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं या फिर आप इसमें मावा भी ऐड कर सकते हैं। और दूसरी तरफ आधा कप चीनी हम और लेंगे और इसमें आधा कप का डबल यानी कि दो कप जितना, यानी कि मतलब आधा कप मैंने शक्कर ली है तो एक कप भर के हमें इसमें पानी डालना है, तो इसी कप से मैंने दो बार इसमें पानी डाल दिया है। और इसमें भी हम ये रोज़ एसेंस डाल देंगे और इसकी हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है, बस पानी को गर्म करना है ताकि जो चीनी है वो इसमें अच्छे से घुल जाए। अब ये जो चीनी वाला पानी है इसे हमने बनाया है ब्रेड के लिए। तो यहाँ पर क्योंकि हमने इसमें भी रोज़ एसेंस डाला है तो इसकी खुशबू इसमें बहुत अच्छी आती है। और क्योंकि ब्रेड हमने पहले ही फ्राई की थी तो ये तो ठंडी हो गई है, लेकिन ये जो चाशनी है, जो चीनी वाला पानी है, इस टाइम थोड़ा सा गर्म होना चाहिए। और ब्रेड को इसमें डालकर हमें बस कुछ सेकंड इसे इसमें रहने देना है और फिर तुरंत निकाल लेना है। ज़्यादा देर नहीं रखना है, नहीं तो ब्रेड बहुत ज़्यादा नरम हो जाएगी और बहुत ज़्यादा मीठी भी हो जाएगी। तो बस इस तरह से इसे निकाल लेंगे और फिर जिस भी कंटेनर में, जिस भी बर्तन में आपको इसे असेंबल करना है उसमें आप इसको रखते जाएं। तो मैं यहाँ पर इस तरह के कंटेनर का इस्तेमाल कर रही हूँ। दिल्ली में इसको जो बड़े से परात होते हैं उसमें बनाकर तैयार किया जाता है। और इस तरह से ब्रेड इसमें रखने के बाद इसके ऊपर ये जो हमने शाही मलाई बनाई है ये डाल देंगे। मैं इसे लेयर्स में बनाकर तैयार कर रही हूँ। तो पहले मैंने ब्रेड की लेयर लगाई, फिर उसके ऊपर मलाई की लेयर लगाई और अब इसके ऊपर थोड़ी सी पहले ये टूटी फ्रूटी मैं डाल रही हूँ।
और अब दोबारा से इसके ऊपर एक लेयर ब्रेड की और लगा रही हूँ। आप चाहें तो इसको सिंगल लेयर में भी बना सकते हैं। और अगर आपको इसे मेहमानों के आगे पेश करना है तो इसे और भी ज़्यादा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए आप इसे डायरेक्ट ही सर्विंग बाउल में या फिर इस तरह के सर्विंग ग्लासेस में भी सेट कर सकते हैं। तो कुछ दो पीसेस मैंने इस तरह से ब्रेड के इसमें रख दिए हैं। अब इसके ऊपर ये शाही मलाई डालेंगे और दोबारा से इसके ऊपर लेयर्स लगा लेंगे और फिर दिल्ली वाली स्टाइल में बनाया हुआ ये Shahi tukda हम सर्व करेंगे।
तो इस तरह से मैंने तो मेरी रेसिपी आपको बता दी। अब आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी या फिर बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगी, ओके?
तो यह आप देखिए, हम अब चाहे कहीं पर भी हो, हम घर बैठे-बैठे ही इस तरह से दिल्ली का स्पेशल Shahi tukda बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये दिल्ली वाली स्टाइल होती है जिसमें Shahi tukda इस तरह से बनाकर तैयार किया जाता है। मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा चांदी का वर्क भी लगा दिया है ताकि ये देखने में भी और ज़्यादा शाही लगेगा। अब इसे हमें फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, हम चाहें तो इसको गर्मा-गर्म ही खा सकते हैं और या फिर आप इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर आने तक सेट होने दीजिए और फिर उसके बाद इसे एंजॉय कीजिए। तो ये हमारा स्पेशल Tasty Tasty shahi tukda बनकर के तैयार है, जो कि आप देखिए ब्रेड के साथ इस Tasty शाही मलाई को खाने में मज़ा ही आ जाएगा। तो जल्दी से आप भी इसे अपने घर पर बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए, सबकी ढेर सारी तारीफ़ें पाइए। फिर उसके बाद अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना ना भूलें, सभी के साथ इसे शेयर करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही रेसिपीज़ देखने को मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty tasty shahi tukda and thanks for watching Eat Yammiecious.